लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी ने तैयारी शुरू कर दी है और बीजेपी के दो बड़े नेता का बिहार दौरा तय हुआ है। 24 तारीख को jpnadda झंझारपुर में आएंगे, जो पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। 29 जून को केंद्रीय गृह मंत्री AMIT SHAH जी मुंगेर आएंगे। मुंगेर लोकसभा सीट से जेडीयू के ललन सिंह, जो जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो सांसद हैं। तो ऐसी स्थिति में ये बीजेपी की रणनीति है कि जेडीयू को कैसे उनके घर में ही घेरा जाए। इसी को लेकर दो बड़े नेताओं का जेडीयू के दो सांसदों के क्षेत्र में जो है वो दौरा तय हुआ है। हमारे साथ पूर्व कृषि मंत्री हैं अमरेंद्र प्रताप सिंह जी। सर, दो बड़े नेता का बिहार दौरा हो रहा है और उससे पहले मांझी जी का महागठबंधन से अलग होना, क्या संकेत है, क्या लगता है, कितनी बड़ी रणनीति के तहत ये कार्यक्रम तय हुआ है?
देखिए, हम तो आ, संगठन के आधार पर आ, और हर काम पार्टी में करते हैं।
जी।
कार्यकर्ताओं का एक संगठित हर जगह समूह है और वह समूह खड़ा हो जाता है। जब भी कोई अवसर आता है तो उसको नए ढंग से और चुनौती के रूप में संगठन हमारा लेता है और कार्यकर्ता उसमें पील पड़ते हैं, चाहे वह चुनाव छोटा हो चाहे चुनाव बड़ा हो। तो सब चुनाव को महत्व देते हुए पार्टी पूरी ताकत के साथ और कार्यकर्ता उसमें लग जाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि कोई घेरने के लिए घेरेंगे क्या, जनता के बीच जाना, जनता से हमारा सीधे संबंध स्थापित है, संवाद स्थापित है। हमारे नेता ऊपर से नीचे तक जनता से जनसंवाद करते हैं और उस संवाद के कारण आ, हम अपनी बात नीचे तक पहुंचा पाने में सफल होते हैं।
अच्छा सर, ये एक महत्वपूर्ण बात यह है कि इस बार जो दोनों जगह कार्यक्रम तय हुए हैं वो दोनों सीट आपके पहले की सहयोगी जेडीयू है, जो भी महागठबंधन का पार्ट है। जे झंझारपुर से आरपी मंडल हैं और मुंगेर में ललन सिंह हैं। तो ये भी तो एक रणनीति ही के तहत ही हुआ है कि दोनों जगह जो कार्यक्रम तय हुए हैं वो जेडीयू के सांसद वहाँ से चुनाव जीते हैं।
देखिए, चुनाव सांसद जहाँ से जिस पार्टी के जीते हो, हमारी गठबंधन के जीते थे,
जी।
उस गठबंधन में हम थे, हमारा समर्थन था। लेकिन आज जब नहीं है तो हम ही को लड़ना है ना, तो तैयारी तो हम करेंगे ना। वो जदयू का हो या जो भी हो, हमारे गठबंधन में जो भी है उस समय थे, आज नहीं है, तो हमें तो चालीसों सीट पर लड़ना है। और फिर हमारे जो गठबंधन के अन्य साथी होंगे वो लड़ेंगे। तो उस प्रकार से हमारी तैयारी सब जगह होगी और चालीस में चालीस सीट किस प्रकार से हम जीत पाएँ लोकसभा में, तो प्रबल और प्रचंड बहुमत के साथ एक मजबूत सरकार केंद्र में बने, इसलिए संगठन के कार्यकर्ता अपनी जोर से पूरी ताकत के साथ लगे हुए हैं। संगठन भी लगा हुआ है, तो उसमें हमारे आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का भी और आदरणीय AMIT SHAH जी का भी सारा कार्यक्रम लगे हुए हैं। सारे बड़े नेता आएंगे और स्थान स्थान पर जितने पार्टी के पदाधिकारी हैं, कार्यकर्ता हैं, जो प्रमुख, वो सब लगे हुए हैं, सब जाएंगे। अब हम लोगों के स्तर के भी कार्यकर्ता लगे हुए हैं। तो
मा, हाँ, मांझी जी ने महागठबंधन का साथ छोड़ दिया है, लगता है कि जेडीयू में भी अब भगदड़ मचने वाली है।
देखिए, जेडीयू में भगदड़ मचने वाली नहीं है, जेडीयू में तो भगदड़ मच चुकी है और वो भगदड़ आप देख रहे हैं। आरसीपी सिंह कौन है, कहाँ से है, बाहर से आके विद्रोह किए हुए हैं। उपेंद्र कुशवाहा कहाँ से आए, अलग पार्टी बना करके आज खड़े हैं, भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े हैं। ये जीतन राम मांझी तो खास थे और इनकी पार्टी उस गठबंधन में थी, उन्होंने तो कसम खा लिया था कि नीतीश जी के साथ हम जीवन भर रहेंगे, लेकिन उनको तो निकाल बाहर किया। उन्होंने स्वयं ही कहा कि उन्होंने कहा मर्ज करो और नहीं गेट आउट, तो उन्होंने तो गेट आउट कर दिया। तो एक प्रकार से ये भगदड़ ही है ना, मर्ज क्यों करेंगे, क्यों ज़बरदस्ती आप मर्ज करवाएंगे?
और लोग भी हैं संपर्क में, आप लोग के संपर्क में, बीजेपी के संपर्क में बहुत लोग हैं बीजेपी जेडीयू।
हमारे संपर्क में क्यों होंगे? वो अपने कारणों से उनके पार्टी में भगदड़ मची हुई है, हम क्यों उनकी पार्टी में भगदड़ मचवाने वाले, हम कौन होते हैं? हमारा, हम लोग ये इससे मतलब नहीं रखते कि किसी के पार्टी में भगदड़ हम करा दें। भगदड़ तो उनके, उनके कारण हो, हो रहा है, उनकी पार्टी, और उसके लिए वो कसूरवार हैं। वो अपना पार्टी देखें, संभालें। वो तो पूरा देश संभाल रहे हैं। नीतीश कुमार जी पूरे देश में निकल पड़े हैं सारी विपक्षी पार्टियों को और भारतीय जनता पार्टी की सरकार के खिलाफ नरेंद्र मोदी जी को अपदस्थ करने के लिए, उनको हटा देने के लिए, और स्वयं प्रधानमंत्री बनने का सपना देख करके वो उसमें लगे हुए हैं। तो उनका कुनबा, उनका घर, वही सब आज बर्बाद हो रहा है, सब टूट रहा है, लोग विद्रोह कर रहे हैं, भगदड़ मची हुई है। तो उस, तो यह तो उन्हें ही देखना है ना। अब वो
चुन, उनको आशंका है कि चुनाव पहले ही हो जाएगा, जो 25 में जो विधानसभा का चुनाव होना है वो कहीं 24 में ना हो जाए।
देखिए, वो परेशान है, नीतीश कुमार जी परेशान है, और उसके कारण तरह तरह के बयान वो अनाप शनाप दे रहे हैं। यह भी उसी प्रकार का एक है।
हमें तो कहीं से नहीं दिखाई पड़ रहा, या जो भी राजनीतिक विश्लेषक हैं कहीं से भी यह बात नहीं अभी तक सुनाई पड़ी है कि चुनाव समय से पहले हो जाएंगे। हम चुनाव समय से पहले क्यों चाहेंगे? क्यों चुनाव समय से पहले होए? जनता ने जितना समय दिया है उतने समय तक हम मजबूती से काम करेंगे और समय आने पर चुनाव आएगा सामने तो चुनाव लड़ेंगे। लेकिन लेकिन सुन लीजिए पूरी बात, वो अपने लोगों को संभालने के लिए और अधिकारियों के सभा में उन्होंने कहा है, तो उन्हें यही नहीं डर है, और भी डर है। तो इसके अंदर और भी बात है, क्योंकि मुख्यमंत्री का पद भी कब चला जाए वो सशंकित हैं, इसलिए उन योजनाओं पर, सारी उन योजनाओं पर अपना नाम लिखवाना चाहते हैं। जल्दी जल्दी नाम लिख दें, अब अधिकारी काम करेंगे कि भाई चुनाव के पहले उसको कर देना है, करा देना है, आदि आदि। इसके पीछे ये सब बातें हैं और इन सब बातों को भी आप लोग ध्यान में रखिए। आप लोग तो खोजी हैं, पत्रकार हैं, तो आप लोग तो खोजिए, देखिए। हमको तो यही लगता है हाँ कि वो सब पर अपना नाम लिखवाना चाहते हैं और उसी के लिए ये अधिकारी जल्दीबाजी करें। तो ये सब बयान वान दे रहे हैं, इसमें कुछ ही नहीं, सिगुफा है।
बिल्कुल, पूर्व कृषि मंत्री हैं अमरेंद्र प्रताप सिंह, उन्होंने साफ तौर पे कहा कि बीजेपी बिहार के चालीसों लोकसभा सीट पर अपने तरफ से तैयारी कर रही है। वहीं दूसरी ओर उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर भी कटाक्ष किया और मुख्यमंत्री ने जिस तरह से समय से पहले चुनाव होने की आशंका व्यक्त की, उसको लेकर भी उन्होंने कहा कि शिलापट पर नाम लिखवाने के लिए या एक तरह से कह सके कि अपने लोगों के बीच में जाने के लिए, पार्टी को बचाने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समय समय पर शगुफा छोड़ते रहते हैं, लेकिन जनता इनको आने वाले समय में नकारने का काम करेगी। अवनीश कुमार, kashish news, पटना।